आसकर एवार्ट्स में नाटू नाटू गाने की धूम रही और इस गाने से अच्छूता क्रिकेट का मैदान भी नहीं रहा क्योंकि एमदाबार ट्रेस्मैच ज्रॉ हो गया सिरीज भारती टीम अपने नाम करने में कामयाब रही और उधर न्यूजिलनेंड शिलंका को हरा कर इस बात को तैय कर दिया कि भारत वर्ल्ड टेस्ट चैंपेशिप के फाइनल में खेलती नजर आएगी जहां पर उस्टेलिया के सामने लक्ष इस बात का था कि पहले भारती टीम की लीड को खतम किया जाए और इसके बाद फिर इस बात को तैय कि भारत क्या इस टेस्ट मैच को जीत पाएगा या नहीं भारती खिलाडियों की नजरें ठीकी हुई थी शिलंका और न्यूजिलें बने रवींद्र जड़ेजा और आर रश्विन को मैन आफ दी सीरीज शुना गया इस पूरी सीरीज जीत पर बातचीत करेंगे लगातार गावसकर बॉर्डर ट्रोफी पर हिंदुस्तान का कपजा कैसे रहा है उस पर भी बातचीत करेंगे लिग्यों से पहले तीन तस्वी होई फाइनल के लिए जो साथ जून कोवल के मैदान पर खेला जागा वहीं ऑस्टेलिया और भारत के बीच ये फाइनल मकाबला होगा क्योंकि अगर आप वर्ल्ट टेस्ट चैंपिंशिप की पॉइंट से लिए पर नज़र डालेंगे तो एक बात तो बिलकुल साफ है कि ये टॉप की दो टीमे थी जिनको फाइनल में जगा मिली है तो चलिए अब क्योंकि मेरे ठीक पीछे आप देख पा रहे हैं रोही शर्मा और विराट कोली इस समय नाटू नाटू पोस में हैं क्योंकि विराट कोली ने इस टेस्ट मैच में अपना 75 शतक लगाया वहीं रो करीम और राजकमा शर्मा इस समय हमारे साथ जुड़ चुके हैं सबबाई टेस्ट ड्रो रहा सिरीज हमने अपने नाम की उधर न्यूजिलेंड ने हमारा काम असान कर दिया कुल मिलाकर आज का दिन भारती क्रिकेट के लिए तो इससे बड़ी खुशी लेकर नहीं आ सकता आसकर रिवार्ड जैसा है वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचना अब आसकर में पहुंच तो आप गए हैं अब वहाँ पे जीत जाएं ऑसकर तब और इस खुशी का मज़ाद जो है वो दुगना हो जाएगा आज भारते क्रिकेट के लिए नहीं राजीव भारत के लिए तीन ऐसी चीजें आज घटी है जिससे हम सब लोग गरवानविद महसूस कर रहे हैं अब से पहली बात है कि नाटू नाटू को ओरिजिनल स्कॉर के लिए ओसकर मिला है उसके बद एलेफ्ट विस्परर्स को एक शॉर्ट फिल्म के लिए औसकर मिला है और के साथ साथ भारत और फिर से वर्ल्ट चैमपेंशिप के फाइल में प्रवेश कर लिया है तो यह तीन वोल्ल टेस्ट टैम्पेंशिप जीत लेनी कही है कि प्रोदर्शन काफी अच्छा रहा है पूरे टेस्ट रंकला में भारत ने डॉमिनेट किया है कि वल अगर हम इंदोर को हटा दे उसके लावा हर छेट में भारत नहीं डॉमिनेट किया है पूरे पूरे टेस्ट रंकला में राजी चले क्योंकि बॉर्डर गावसकर टॉफिय भी भारत अपने पास रिटीन करने में कामयाब रहाए, याने कि हिंदुस्तान के पास ही बार गावसकर टॉफिय रहेगी, इस बैदर को तेक या रोईश हरमाने है, बॉर्डर गावसकर टॉफिय में किस सरह से भारत का कब लगातार पर करार रहा है वो आकड़े के जरीया हम आपको जरा दिखाने की कोशिच करते हैं कि लगातार वो चाए ऐस्टेलिया के मैदान हो या हिंदुस्तान के मैदान हो भारती ये टीम का वर्चस तो देखने को मिला है गावसकर बॉर्डर ट्रॉफी में वो आपको दिख लगाते हैं या पर ये आप रोई शर्मा और विराट कोली को डांस करते हैं तो देख रहे हैं ये ये कुछ आकड़े हैं 2023 की जो बनाए है भारती टीम ने रोई शर्मा ने बतार कप्तान पहला टेस्ट तक लगाया विराट ने इंटरनाशनल क्रिकेट में 25,000 रन पूरे कि साथ ही अगर हम चौते टेस्ट मैच की बात करें तो विराट ने 75 वी इंटरनाशनल सेंचुरी लगाई फिर बात करें तो पुजारा ने अपना सववा टेस्ट मैच खेला दूसरे टेस्ट मैच के दौरान और ये सभी रिकॉर्ड बने इस साल यानि साल 2023 के गावसकर बॉर पूरे किये चौते टेस्ट मैच में ही विराट ने 75 वा इंटरनाशनल स्टक लगा दिया इसके लावा पुजारा ने अपना सववा मैच भी इसी सिरीज के दौरान खेला और विराट ने 75 वी सेंचुरी भी लगाई यानि कुल मिलाकर भारती टीम का जो डॉमिनेशन है वो यहां पर बात करें राजकमा सर जिस तरह हमने डॉमिनेट किया इस सिरीज में हलाकि टर्णिंग ट्रैक पे मैचेस से बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज भी किया गयता है उन ट्रैक्स को लेकर लेकिन ओवरॉल डॉमिनेशन तो रहा है इंदुस्तान का ये नसर रहा रहा ह बॉर्डर गवासकर ट्रोफी का जीतना भी इस बात की तरफ संकेत है कि वर्ल्ड टेस्ट क्रिकेट में खास सोर्जे भारत का जो ग्राफ हो कितनी तेजी के साथ उपर गया है बिल्कुल राजीब पूरी तरह डॉमिनेट किया है एक इंदौर का मैट छोड़ दीजे तो भारत पूरी शंकला में हावी रहा है और ये ऐसे बात नहीं कि विकेट जैसे कहा जाता है कि दोनों के लिए होती है हम अस्टलिया में जाके हम पास विकेट पर भी खेलते हैं त इस तरह और बहुत है स्टलिया मरे जाके हराया तो ये तो टोटली वहरा राजी कर रा रहा ये तो अब ऑठक में भारत बहुत जादा हो गया है वर्ल क्रिकेट में चलिये तो बॉड़र गवास्कृर ट्रफी की बात हो रही है तो फड़ा वड़ा आक्टों के जरी एक बार फिर आपको दिखाते हैं कि कितने साल से हम लगातार डॉमिनेट करते चले जा रहे हैं गावस्कर बॉड़र ट्रोफी के अगर हम बात करें उस पर एक नजर डालते ह इसके लावा बात करें अब बॉर्डर गॉसकर ट्रोफी का इतिहास हम आपको दिखा रहे हैं 96-97 में एक शूनी से हम जीते हैं फिर इसके अलावा अगर हम यहां पर बात करें अब देखें 1997 में दो एक सम सीरी जीते हैं यह लगातार डॉमिनेशन है एक बार सिर्डोजार 19 में उस्चेलिया ने जीता है नहीं उसके बाद जो बॉर्डर गॉसकर ट्रोफी 2013 से शुरू ही है ज़्यादा तर बॉर्डर गॉसकर ट्रोफी पर हिंदुस्तान का कबजा रहा है अब इस बार का जो बॉर्डर गॉसकर ट्रोफी एक कई माईलों में बहत खास रहा क्योंक अरसे के बाद हमने देखा कि अश्विन और जडेजा को मैनावदी सीरीज चुना गया ये तो दिखाता है कि कम्पलीट डॉमिनेशन था स्पिनर्स का कैसे आप देखते हैं रवीन जडेजा को उतनी विक्टे मिली अश्विन ने 25 विक्टे ली और कुल मिलाकर अरसे करें जडेजा और जडेजा और रष्विन विशेश करके जिस तरह से उनों ने यह अंतिन टेस्ट मैच में बोली कि उक प्रकार से बैटिंग की विक्ट थी वहां पर अजिब सरह सो ने गिनवाजी की जो विरिशन दिखाए जो इसके वज़े से उनको इतने सारे विक् भारत में भारत का वच्चस बढ़ा है क्योंकि भारत अब ओवर्सीज कंडिशन में विशेश करके सेना कंट्रीज में जाकर भारत ने अच्छा प्रदर्शन दिखाना शुरू कर दिया है तो इसलिए यह एक्स्पेक्टिव था कि भारत को वोल्ट टेस्च चैंपेंशिप को कौलिफाई करना चाहिए तो भारत इस समय अब सिर्फ एक वोल्ट टेस्च चैंपेंशिप के फाइनल को हटा दें तो हरे एक टीम के सामने भारत दबबा बहुत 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 उपर रहा है और इसी वज़े से मुझे रगता है कि इस बार भी भारत ने ज सिर्फ को आप कैसे देखते हैं शुरुआत अच्छी 30 रन 40 रन और अंतिम मैच में जिस तरह की बल्यबाजी किया हम उनकी प्रेस क्रांफरेंस में उनका सवाल जवाब भी सुन रहे थे बहुत ही कमाल के अंसे दी उन्होंने लेकिन अंतिमें कहते हैं बैट बोलता है तो फ अच्छी मिडल कर रहे थे बाल को पूरी तरह कंट्रोल में दिख रहे थे लेकिन उन्फॉट्ट्रेटली विकेट बहुत जादा टिफिकल्ट थे बल्यबाजी के लिए और और बाल को नीचा रहे गया एक बार उनको ठोड़ा बैट डिसीजन भी बिला वो बैट पैड का पैड डिसीजन तो वो चलता रहा लेकिन उन्फ में एक बेटर विकेट मिला और उन्हों ने बताया कि किस तरह उस विकेट पर बलेबाजी की जाती है और शादार शातक लगाया जिसकी सभी को बहुत इंतजार था सभी उनके फैंस को बहुत इंतजार था कि वो कब अपना तेस्ट पेकिट में अगला शर्ट तक लगाएंगे तो अच्छी बात है कि अब तीनों फॉर्मेट में उनके बहुत जल्दी तीनों फॉर्मेट में हंड्रेड आये हैं और इसी तरह वो आगे बढ़ते रहे यही मुझे आशा है चले बहुत बहुत शुक्रिया राजकमासर आपका और सभा भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस जीत के जश्में शरीक होने के लिए तो भारती टीम ने एमदामाद टेस्ट मैच्ट तो ड्रॉ रहा है और हम सब यह उम्मीद कर रहे हैं कि पिछली बार जो गलतियां वर्ल्ड टेस्ट शेपिंशिप के फाइनल में न्यूजिलेंड के खिलाफ भारत ने की वो गलतियां ना दो रहा है झाल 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 झाल